सर्दियों का समय था, ठंड बहुत ज्यादा थी। पूरे गांव में कोहरा धुंध छाया हुआ था। प्रताप एक बड़ा अधिकारी था जो रोज की तरह दफ्तर का काम खत्म करके घर की ओर लौट रहा था। घर वाले रास्ते में बाजार भी था, जहां प्रताप सामान लेने के लिए रुक गया और उसके बाकी कर्मचारी शहर चले गए। प्रताप बाजार में सामान लेने की वजह से पीछे रह गए। सामान लेते लेते प्रताप को पता नहीं चला कि कब शाम हो गई। जब प्रताप ने घड़ी देखी तो पता चला कि
आज तो घर पहुंचने में बहुत ज्यादा देर हो जाएगी।
तो प्रताप ने सोचा कि जंगल के रास्ते से जाऊंगा तो जल्दी पहुंच जाऊंगा, इसलिए प्रताप ने गाड़ी जंगल की तरफ घुमा ली। शाम होने के कारण जंगल में बहुत ज्यादा अंधेरा हो गया था। प्रताप तेज स्पीड में गाड़ी चला रहा था, तभी उसके सामने एक औरत आ गई। औरत को देखते ही प्रताप ने तुरंत गाड़ी रोक दी। प्रताप ने औरत की तरफ देखा तो वह बहुत जोर जोर से रो रही थी। प्रताप को लगा कि किसी मजदूर की पत्नी होगी जो रास्ता भटक गई है। रास्ता सुनसान था, इसलिए प्रताप ने सोचा कि इस महिला की मदद करना जरूरी है। उसने महिला से पूछा कि
तुम इस जंगल में अकेली क्या कर रही हो?
महिला ने कोई जवाब नहीं दिया और जोर जोर से रोती रही। ऐसा लग रहा था कि सारा जंगल उस महिला के रोने की आवाज से गूंज रहा हो। प्रताप ने पूछा कि
आपका घर कहाँ है?
फिर भी वह महिला कुछ नहीं बोली। प्रताप ने उसको बोला कि
तुम मेरे साथ मेरे घर चलो।
जिसके बाद वह प्रताप के साथ चलने के लिए मान गई और प्रताप के पीछे वाली सीट पर बैठ गई। गांव में घूंघट डालने का रिवाज होता है, जिसके कारण उस महिला ने भी अपने सर पर घूंघट ओढ़ रखा था और उसका चेहरा ढका हुआ था। फिर प्रताप अपने घर की तरफ निकल आया। घर पर सभी प्रताप का इंतजार कर रहे थे। जैसे ही सबने गाड़ी की आवाज सुनी, सब भागकर प्रताप के पास आ गए। जब सभी परिवार वालों ने उस महिला को देखा तो प्रताप से पूछा, प्रताप ने जंगल वाली पूरी बात बताई और कहा,
ये कौन है?
अब यही खाना बना देगी।
लेकिन प्रताप की पत्नी अंतरा को उस महिला पर शक हो गया। अंतरा को लगा कि कोई चोर है जो घर का सामान चुराकर भाग जाएगी। अंतरा ने उसे रसोई में जाकर खाना बनाने के लिए कहा, जिसके बाद वह महिला बिना कोई जवाब दिए रसोई की तरफ चली गई। रसोई में सारा सामान रखवाने के बाद अंतरा ने कहा कि सबको भूख लगी है, इसलिए जल्दी से खाना बना दो। अंतरा ने उसे रसोई में भेज तो दिया था, लेकिन उसका मन अभी भी शांत नहीं था। दस मिनट बाद अंतरा रसोई में पहुंची तो देखा कि अब भी वह महिला बैग में से मछलियां निकाल रही थीं, जिसको देखकर अंतरा को और भी गुस्सा आ गया और उसने बोला कि
तुमने अभी तक खाना बनाना शुरू ही नहीं किया। कब खाना बनेगा और कब हम लोग खाएंगे?
उस महिला का चेहरा अभी भी ढका हुआ था, इसलिए किसी ने भी उसका चेहरा नहीं देखा था। अंतरा ने उसका चेहरा देखने की कोशिश की, लेकिन उसका चेहरा नहीं देख पाई।
अंतरा ने बोला कि
जरूरत हो तो बुला लेना।
लेकिन फिर भी वह महिला कुछ नहीं बोली। अंतरा को लगा कि
शायद अनजान लोगों की वजह से यह झिझक रही है।
जिसके बाद अंतरा चली गई। रसोई में अजीबोगरीब आवाज आ रही थी। फिर 10-15 मिनट बाद अंतरा रसोई में आई तो रसोई का नजारा देखकर अंतरा बहुत डर गई। उसके पैर वहीं पर जम गए। अंतरा के गले से आवाज नहीं निकल रही थी। अंतरा ने देखा कि वह महिला रसोई में बैठकर कच्ची मछलियां खा रही हैं। रसोई में मांस और हड्डियों के टुकड़े बिखरे हुए पड़े थे। उस महिला का घूंघट भी सर पर नहीं था और उसका चेहरा बेहद डरावना, लंबे लंबे काले बाल, बड़े बड़े नाखून, यह सब देखकर अंतरा समझ गई कि यह भयानक डरावने चेहरे वाली चुड़ैल है। वह चुड़ैल मछली खाने में मग्न थी, इस कारण अंतरा पर उस चुड़ैल का ध्यान नहीं गया। अंतरा से चिल्लाया भी नहीं गया। अंतरा को लगा कि यह और ज्यादा भयानक ना हो जाए। अंतरा ने एक थाल उठाया और वह चूल्हे में से जलता हुआ कोयला लेकर उस चुड़ैल की तरफ दौड़ पड़ी। अंतरा ने कोयला उस चुड़ैल पर फेंक दिया। आग की वजह से वह चुड़ैल जोर जोर से आवाज निकालने लगी। चुड़ैल की आवाज सुनकर सारा घर इकट्ठा हो गया। चुड़ैल को आग दिखाकर घर से बाहर निकाला गया। चुड़ैल की आवाज इतनी तेज थी कि आसपास के सभी लोग अपने अपने घरों से बाहर आ गए और सभी ने चुड़ैल को देखा। चुड़ैल लोगों को देखकर जंगल की तरफ चली गई। पूरे गांव के लोग चुड़ैल के डर से कांप रहे थे और सभी अंतरा की प्रशंसा कर रहे थे, जिसने सही समय पर उस चुड़ैल को आग से भगा दिया। यदि चुड़ैल को नहीं भगाया जाता तो वह पूरे गांव के लोगों को खत्म कर देती।